हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है, वह एक छूट बताइए जो 12.5% और 20 20% की दो क्रमागत छूटों के बराबर है। यानी कि एक वस्तु के ऊपर दो छूट दी गई है दोस्तों, वो भी क्या है, लगातार। तो हमें एकल छूट के बराबर बताना है कि दोनों को मिलाकर कुल कितनी छूट हमें मिली है। इसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको फ्रैक्शन में तोड़ लेंगे, फिर इसको हम आगे सोल्व करेंगे। यानी कि 12.5% है, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कैसी होती है दोस्तों, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे आठ, और 20% की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, ये होती है एक बटे पाँच। तो ये जो आई है दोस्तों हमारे पास, ये ऊपर वाली छूट आई है, ठीक है, और ये क्या है, ये आया हमारे पास मार्केट प्राइस। इसी तरह इसमें ऊपर वाला जो अंश है वो छूट को दर्शाएगा और नीचे वाला मार्केट प्राइस को। अब इसको हम शॉर्ट ट्रिक से करते हैं। यहाँ पर लिख लेंगे हम मार्केट प्राइस और यहाँ पर हम सेलिंग प्राइस। तो आठ की कोई वस्तु है दोस्तों, उस पर एक की इसने छूट दे दी और बची कितने की, सात रुपए में उसने बेच दी। फिर दूसरी छूट देता है पांच रुपए की, क्या वो वस्तु है, और छूट कितने की दे दी, एक की, तो बेची कितने में, चार की। तो अब हम क्या करेंगे इसका, अब हम कटते तो देखो दोस्तों काट देंगे, अगर नहीं कटता तो छोड़ देंगे, वैसे भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसकी गुणा करेंगे, आठ पंजे चालीस और ये सात चौक अट्ठाईस, यानी कि चालीस की वस्तु है और दो छूट देने के बाद कितने में बेच दी उसने, अट्ठाईस की। तो छूट कितने की मिली दोस्तों, छूट मिली हमें बारह की। कितने पे मिली, चालीस पर, यानी कि बारह की छूट मिली हमें चालीस पर। प्रतिशत के लिए हम सौ से गुणा कर देंगे। तो इसको सॉल्व करेंगे, चार तीय बारह, चार दाएं चालीस, दस से एक जीरो कट हो जाएगी, तो ये क्या हो जाएगा, दस तीय तीस बचेगा हमारे पास, तीन गुणा में दस यानी कि तीस प्रतिशत की उसको क्या मिली है, छूट मिली है दोस्तों। यही क्या हमारा answer, option number B is right. उम्मीद है कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।